बहुत टाइम के बाद कोई पहला ऐसा मंगलवार है जहां वाकई में सब कुछ मंगल लग रहा है।
सही बात है।
नमस्कार, मैं हूं रौनक। मंगलवार की सुबह आ गया हूं लेकर आपके लिए रणतंत्र। फाइनल की हाइलाइट्स देख देख कर मेरी आंखें लाल हो चुकी है, लेकिन मुझे कोई कंप्लेंट नहीं है। पिछवाड़ा लाल होने से अच्छा है आंखें लाल हो, है कि नहीं? लेकिन यार ये WORLD CUP जीतने के बाद अभी भी कुछ अधूरा सा लग रहा है। मैं बताता हूं क्या। जब 2007 में हम WORLD CUP जीते थे या उसके बाद 2011 में WORLD CUP जीते थे, क्या शानदार जश्न हुआ था। एक ओपन बस में बिठाकर जुलूस निकाला गया था। हालांकि ये काम मुंबई मरीन ड्राइव पर हुआ था और हम वहां से हजारों किलोमीटर दूर बैठे हैं, लेकिन WORLD CUP का सेलिब्रेशन अपने लोगों के बीच हो तो अलग बात होती है। इसी तरह का जश्न हमने प्लान कर रखा था कि TEAM INDIA आएगी तो खुली बस के रूफटॉप पर हमें और भी वीडियो देखने को मिलेगी, जिनको देखकर हमारे दो ढाई महीने पास हो जाएंगे। लेकिन TEAM INDIA अभी तक इंडिया आना तो छोड़िए, वेस्ट इंडीज से ही नहीं निकली है। सब के सब वहीं हैं। क्रिस गेल ने वहां पार्टी नहीं दे रखी है, वो वहां फंस गए हैं। WORLD CUP न जीतते तो न फंसते, WORLD CUP जीत गए इसलिए फंस गए। कैसे, यही बताऊंगा इस वीडियो में। वीडियो को लाइक करना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। तो बात ऐसी है दोस्तों, आपको याद होगा WORLD CUP खत्म होने के बाद ब्रिज टाउन में बारिश शुरू हो गई। कई लोगों ने कहा कि यार अच्छा हुआ बारिश फाइनल के टाइम पर नहीं हुई। हमने कहा कोई दिक्कत है ही नहीं, इंग्लैंड के खिलाफ सेमीफाइनल में भी बारिश के बड़े अनुमान थे, लेकिन वेस्ट इंडीज की बारिश भारतीय नेताओं के वादे की तरह होती है, प्रॉमिस करके मुकर जाती है। लेकिन अब की बार वहां पर इतनी बारिश हो रही है कि BARBADOS में चक्का जाम हो गया। मामला इतना गंभीर हो गया कि सरकार को कर्फ्यू लगाना पड़ गया, सारी दुकानें और ऑफिस बंद है। BARBADOS की सरकार ने रेडियो और टेलीविजन पर अनाउंसमेंट चालू कर दी कि लोग अपने घरों में ही रहें और बाहर ना निकलें। साथ ही लोगों को ढेर सारा पानी और इमरजेंसी लाइट देकर अपने घरों में रहने की हिदायत दी है। मामला इतना बिगड़ चुका है कि एयरपोर्ट तक बंद हो गया और इसकी वजह से TEAM INDIA वहां गए जर्नलिस्ट सारे लोग वहीं फंस कर रह गए। TEAM INDIA फिलहाल वहां पर हिल्टन होटल में ठहरी है। रोहित शर्मा ने एक इंस्टा स्टोरी में सुबह उठकर ट्रॉफी के साथ फोटो डाली। जैसी रोहित की याददाश्त है, मैं बाकी लोगों से कहना चाहूंगा कि रोहित को याद दिला देना कि ट्रॉफी रखनी है और साथ ले आनी है।
बात तो सही है। <laughs>
पता चले अपने वेडिंग रिंग की तरह ट्रॉफी भी होटल में भूल आ जाए। लेकिन फिलहाल तो वहां पर कोई भी निकल नहीं सकता क्योंकि संडे शाम से ही एयरपोर्ट बंद है। साउथ अफ्रीका वाले पहले ही निकल गए थे, इंडिया ने भी चार्टर फ्लाइट करके निकलने की कोशिश करी, लेकिन तब तक एयरपोर्ट बंद हो चुका था। अब जय शाह ने बोला है तो भैया TEAM INDIA को सम्मानित करने के सारे कार्यक्रम होंगे और वो खुद ऑर्गेनाइज करेंगे। लेकिन जब एयरपोर्ट बंद है तो आदमी वंदे भारत करके तो वेस्ट इंडीज से इंडिया आएगा नहीं, है कि नहीं? लेकिन चलो कम से कम इस बात की तो खुशी है कि देर से ही सही जश्न होगा जरूर। भारत आकर TEAM INDIA को मोदी जी से भी मिलना है। मोदी जी चाहें तो South Africa, Pakistan, England, Australia, इन सबको फोन करके ये कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं?
आप लोग रोना बंद कीजिए, मेरे तक आवाज आ रही है।
फिलहाल BARBADOS में जो लोग फंसे हुए हैं उनको दुआओं में जरूर याद रखिएगा, क्योंकि सुनने में आ रहा है 50 से 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चल रही हैं। अगर थोड़े दिन पहले तूफान आ जाता तो आपको याद दिला दूं कि फाइनल के लिए एक रिजर्व दिन तो था, लेकिन अगर इस तरह का तूफान आता तो दोनों दिन का खेल ना हो पाता और फिर दोनों टीमों को ज्वाइंट विनर घोषित कर दिया जाता। वैसे तो तूफान आना ही नहीं चाहिए, लेकिन आ रहा है तो अच्छा है, थोड़ा लेट आया। फिलहाल जब TEAM INDIA लौट कर आएगी तो किस शहर में उनका वेलकम समारोह होना चाहिए और क्यों, कॉमेंट करके जरूर बताना। बाकी जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को भी जरूर लाइक करना। थैंक यू फॉर वॉचिंग। कल मिलते हैं। जय हिंद।